हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. जैसे कि आपको पता है कि हम अक्टूबर महीने के topic wise current affair start कर चुके हैं। बहुत से इंपॉर्टेंट ऑलरेडी हम टॉपिक जो है वो डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आज का जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है स्पोर्ट्स रिलेटेड करंट अफेयर। तो हर एग्जाम में ये काम आने वाला है क्योंकि हर एग्जाम में स्पोर्ट्स से रिलेटेड एक आधा क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक जरूर देखना है और ध्यान से जरूर सुनना है।
लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक करंट अफेयर्स के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल करंट अफेयर होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल करंट अफेयर की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल करंट अफेयर है जिसमें आपको थ्योरेटिकल करंट अफेयर मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी करंट अफेयर डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड करंट अफेयर्स भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट करंट अफेयर्स होंगे, उसमें हंड्रेड करंट अफेयर जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में करंट अफेयर्स को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज करंट अफेयर। हम बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल करंट अफेयर, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी करंट अफेयर अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मे को है, तो उनतीस मई तक जितना भी करंट अफेयर हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं।
आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीज़ें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का करंट अफेयर भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग-अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें। उसके बाद जो है वो आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का। लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं अक्टूबर महीने के टॉपिक वाइज करंट अफेयर, और आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है स्पोर्ट्स रिलेटेड करंट अफेयर। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक जो वो सुनते रहें। और पहला क्वेश्चन है, उस पर्सनैलिटी का नाम बताना है जिसने recently formula one 2022 Singapore grand prix race को जीत लिया है। तो सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स जो कि एक फार्मूला कार रेसिंग जो है वो आप कह सकते हो कि एक पूरा का पूरा आयोजन है। ये फार्मूला वन रेस जो है वो किसने जीती है? ये सर्जियो पेरेज ने जीती है। तो आंसर याद रखना है, आंसर क्या होगा इसका? सेकंड होगा। सर्जियो पेरेज जो कि रेड बुल टीम से खेलते हैं, formula one Singapore grand prix जो है वो जीत लेते हैं। इसको जो है वो Singapore airline Singapore grand prix के नाम से भी जाना जाता है। और ये पहली रेस है जो सर्जियो पेरेज ने सिंगापुर के अंदर जीते, मतलब सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स जो है वो पहली बार इन्होंने जीती है। और दूसरा स्थान इसमें जो है वो चार्ल्स लेक्लर्क का है। और आपने याद रखना है इसमें नाम ना तो लुइस हैमिल्टन का है, ना ही जो है वो इसमें मैक्स वर्स्टैपन का है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, कौन सी कंट्री जो है वो दो हज़ार उनतीस एशियन विंटर गेम्स को होस्ट करेगी? एशियन विंटर गेम्स को जो कि त्रोजेना माउंटेन रिजॉर्ट पे होस्ट करेगी अंडर दी न्योम प्रोजेक्ट। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है ये न्योम प्रोजेक्ट, और ये न्योम प्रोजेक्ट है सऊदी अरेबिया का। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Forty first Olympic council of Asia की जनरल असेंबली की मीटिंग हुई है जो कि डिसाइड करती है कि सऊदी अरेबिया दो हज़ार उनतीस का एशियन विंटर गेम होस्ट करेगा, जो कि एक माउंटेन रिजॉर्ट है, एक पहाड़ी रिजॉर्ट बना हुआ है जिसका नाम है त्रोजेना माउंटेन रिजॉर्ट, जो कि न्योम प्रोजेक्ट के अंडर आता है, जो कि 500 बिलियन डॉलर का एक प्रोजेक्ट है। और त्रोजेना जो है वो एक न्योम प्रोजेक्ट का हिस्सा जरूर है, जो कि फर्स्ट वेस्ट एशियन सिटी के नाम पे जाना जाएगा, और ये एशियन विंटर गेम्स को होस्ट करेगा, जो कि 60 स्क्वायर किलोमीटर का एक एरिया होगा। और ये लगभग कितने एल्टीट्यूड पे स्थित है? 1500 से लेके 2600 मीटर के एल्टीट्यूड पे ये माउंटेन रिसोर्ट जो है वो स्थित है। और सऊदी अरेबिया जो है वो एशियन गेम्स को होस्ट करेगा, एशियन गेम्स को, जो कि 2034 में होंगी, 2034 में रियाद में होंगी। और साथ ही साथ 2030 का जो फुटबॉल का वर्ल्ड कप होना है उसको भी होस्ट कर सकता है, क्योंकि उसमें जो बिड जो है वो सऊदी अरेबिया ने डाली है, और वो बेसिकली तीन कंट्रीज ने डाली, एक सऊदी अरेबिया है और एक इजिप्ट है और एक कौन सा है, ग्रीस है। तो ये मतलब बहुत ही एक अच्छी बात है कि ये कर सकते हैं होस्ट, आगे जाके 2030 का फुटबॉल वर्ल्ड कप भी जो है वो आ सकता है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है अगर हम देखें तेल अवीव वाटरजेन ओपन 2022 की, ये एक टेनिस टूर्नामेंट है तो उससे रिलेटेड देख लेते हैं कि कौन सी स्टेटमेंट जो वो बिल्कुल सही है। तो फर्स्ट क्या है, तेल अवीव वाटरजेन ओपन टूर्नामेंट जो है वो एक टेनिस टूर्नामेंट है जो कि तेल अवीव इसराइल में हुआ। बिल्कुल सही है, हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि ये एक टूर्नामेंट जो है वो टेनिस टूर्नामेंट है। नोवाक जोकोविक जो कि सर्बिया से बिलोंग करते हैं वो मेंस सिंगल टाइटल जीत चुके हैं अगेंस्ट मारिन क्लिक जो कि क्रोटिया या क्रोएशिया से बिलोंग करते हैं। और ये जो है वो एटी नाइन्थ विक्ट्री है और थर्ड चैंपियनशिप है 2022 की जो कि किसने जीत ली है, नोवाक जोकोविक ने जीत ली है। और ये इंडोर हार्ड कोर्ट में खेली जाती है और इसको एटीपी 250 के नाम से भी जाना जाता है। और आपने याद रखना है ये ऐसे पहले पर्सन हैं जो कि हार्ड कोर्ट में, क्ले कोर्ट में, क्योंकि इन्होंने रोम जीता था, ग्रास कोर्ट जो कि विंबलडन जीत चुके हैं, तो ऐसे पहले प्लेयर हैं जो तीनों जीत चुके हैं 2022 के अंदर। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। रोहन बोपन्ना जो कि इंडिया से हैं और मातवे मिडल कूप जो कि डच से हैं, ये एटीपी 250 का ये तेल अवीव वाटरजेन ओपन मेंस डबल टाइटल जो है वो जीत जाते हैं। तो इसके साथ ही रोहन बोपन्ना और मिडल कूप जो है ये फर्स्ट एटीपी टूर चैंपियनशिप जीतते हैं एज ए टीम। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या होगा इसका, ऑल ए बी सी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। विद विच फुटबॉल फेडरेशन, कौन सी कंट्री की फुटबॉल फेडरेशन के साथ ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने टाई अप किया है, एक एमओयू साइन किया है ताकि हम फुटबॉल एक्टिविटीज को दोनों कंट्रीज के अंदर प्रमोट करेंगे। और यह है Saudi Arabian football federation. Answer क्या होगा इसका, एक होगा। तो आपको रिसेंटली पता है सऊदी अरेबिया ने अर्जेंटीना को हराया था, तो सऊदी अरेबियन फुटबॉल फेडरेशन बहुत ही आगे जो है वो बढ़ रही है। तो इंडिया ने भी जो है वो साइन कर लिया है जो साउथ अरेबियन फुटबॉल फेडरेशन के साथ, ताकि हम फुटबॉल एक्टिविटीज को प्रमोट कर सकें। तो मेन फोकस यही रहेगा कि एक नॉकआउट फेज जो संतोष ट्रॉफी का होने वाला है सऊदी अरेबिया के अंदर, उसके लिए फुटबॉल एक्टिविटीज को बढ़ाया जा सके और दोनों कंट्रीज आपस में फुटबॉल टूर्नामेंट्स जो हैं वो आयोजित करें। और आप ये भी याद रख सकते हो कि दोनों कंट्रीज जो है वो इसके ऊपर भी स्टडी करेंगे कि किस तरह के टूर्नामेंट्स जो है वो ऑर्गेनाइज करने होंगे ताकि इंडिया के अंदर भी फुटबॉल को लेके जो है वो ऑडियंस बढ़े और उसको लेके इन्वेस्टमेंट जो है वो होनी स्टार्ट हो। और आपको पता होना चाहिए कि संतोष ट्रॉफी जो है वो 2023 में होगी और संतोष ट्रॉफी जो है फरवरी के महीने में खेली जाएगी और सऊदी अरेबिया में होने वाली है। उस पर्सनैलिटी का नाम बताना है इंडिया से जो कि recently international billiards and snooker federation मतलब आईबीएसएफ का वर्ल्ड बिलियर्ड चैंपियनशिप 2022 जीत चुके हैं जो कि कुआलालंपुर मलेशिया में हुआ। तो ये एक ही प्लेयर है जो ज्यादातर वर्ल्ड बिलियर्ड चैंपियनशिप को जीतते हैं और वो कौन है, पंकज अडवाणी। आंसर क्या होगा इसका, चार होगा। ये कुआलालंपुर मलेशिया में हुआ और ये इनका ट्वेंटी फिफ्थ गोल्ड मेडल था जो कि इंटरनेशनल लेवल पे इन्होंने हासिल किया है। और इन्होंने सौरभ कोठारी को जो है वो हराया है चार जीरो से और साथ ही साथ कई प्लेयर्स को इन्होंने हराया और वर्ल्ड चैंपियनशिप को हासिल किया।
Who recently won his 90th Association of Tennis Professional title by winning the single title in the third Astana Open 2022। अभी रिसेंटली हम जो है वो तेल अवीव ओपन की बात कर रहे थे, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं एटीपी का, जो कि अस्ताना ओपन है 2022, ये जीत चुके हैं कौन? नोवाक जोकोविक, और ये उनका 90th एसोसिएट एटीपी टूर है या 90th association of tennis professional title है जो उन्होंने जीता है, क्योंकि इससे पहले तेल अवीव वाला 89th था। तो हमने इस क्वेश्चन को ध्यान से कवर भी किया है कि वो कौन सा था, 89 था। तो यह है नोवाक जोकोविक जो कि सर्बिया से बिलोंग करते हैं और इन्होंने थर्ड अस्ताना ओपन 2022 जीत लिया है। इन्होंने स्टेफनो सिसिपास को हरा दिया है 6-3 6-4 से। और अस्ताना ओपन 2022 जो है वो अस्ताना कजाकिस्तान के अंदर खेला गया और ये एटीपी टूर 500 कैटेगरी में खेला जाता है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी पर्सनैलिटी जो है वो recently Formula One Honda Japanese Grand Prix जीतती है? कौन सी पर्सनैलिटी जो है वो Formula One Honda Japanese Grand Prix जीतती है? क्योंकि सबसे पहला क्वेश्चन हमने जो कवर किया था वो सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स का किया था, और सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती थी? सर्जियो पेरेज़ की तरफ से उसको जीता गया था। लेकिन अब बात कर रहे हैं जापानीज ग्रैंड प्रिक्स की, और इसको जीता है one and only Max Verstappen ने। तो आंसर क्या होगा? 4 होगा। और आप कह सकते हो कि ये दूसरी बार हुआ है कि उन्होंने ये जो सर्किट जीता है, मतलब ये जापान की ग्रैंड प्रिक्स जो है वो जीती है। और चार्ल्स लेक्लर्क जो है वो इसमें सेकंड स्थान पे रहे, चार्ल्स लेक्लर्क दूसरे स्थान पे रहे, और इसमें तीसरे स्थान पे आप कह सकते हो कि रेड बुल के सर्जियो पेरेज़ रहे। तो लुइस हैमिल्टन जो है वो काफ़ी पीछे चले गए हैं पिछले 2 साल से, तो मैक्स वर्स्टैपन मैक्सिमम रेसेस जो हैं वो जीत रहे हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Who recently won the women single title in the J&T Banka Ostrava Open 2022? इन्होंने ईगा स्वेतिक को हरा दिया है, वुमेन सिंगल टाइटल जीत लिया है J&T Banka Ostrava ओपन में। तो ज़्यादातर हम टेनिस टूर्नामेंट्स जो हैं वो होते हैं तो उन्हीं के बारे में बात कर रहे हैं। और ये जीता है बारबोरा क्रेसिकोवा ने, जो कि कहाँ से बिलोंग कर दी हैं? चेक रिपब्लिक से। इन्होंने ईगा स्वेतिक को हरा दिया है और इन्होंने ओस्ट्रावा ओपन जीत लिया। ओस्ट्रावा बेसिकली चेक रिपब्लिक की एक जगह है, मतलब आप कह सकते हो ईगा स्वेतिक जो कि पोलैंड से बिलोंग करती है उनको हरा के इन्होंने इस टूर्नामेंट को जीत लिया है। और ये उनकी दूसरी successive women tennis association title है, क्योंकि इससे पहले 2022 का जो तालिन जो तालिन ओपन था, जो कि तालिन एस्टोनिया में हुआ था, वो भी इन्होंने जीता हुआ था। और ये फर्स्ट वुमेन है जिन्होंने ईगा स्वेतिक को हराया इस फाइनल मैच के अंदर। ये बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि ईगा स्वेतिक फाइनल मैच में बहुत ही कम चांसेस हैं कि वो हार जाएं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। मोहम्मद रिजवान जो है वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं जिनको ICC player of the month दिया गया सितंबर 2022 में मेंस कैटेगरी में? तो सबको पता है यार, मतलब वो पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं, बहुत ही अच्छे प्लेयर है मोहम्मद रिजवान। तो उनको प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड दिया गया सितंबर 2022 में मेंस कैटेगरी में। जबकि ऐसे इंडियन प्लेयर कौन बन गए हैं जिनको वुमेन कैटेगरी के अंदर सितंबर 2022 में Women player of the month का खिताब मिला है। और ये हमारे पास प्लेयर हैं कौन? ये हैं हमारे पास हरमनप्रीत कौर। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। याद रखना है हरमनप्रीत कौर। तो इंडियन वुमेन क्रिकेट टीम की कैप्टन हरमनप्रीत कौर और पाकिस्तान के wicket keeper batter Mohammad Rizwan जो है वो आईसीसी का player of the month award हासिल करते हैं सितंबर के महीने में, ये वुमेन कैटेगरी में और ये मेंस कैटेगरी के अंदर। और हरमनप्रीत कौर इस अवार्ड को रिसीव करती हैं क्योंकि इन्होंने तीन ज़ीरो की वनडे इंटरनेशनल सीरीज जीती इंग्लैंड के खिलाफ। और ये फ़र्स्ट इंडियन वुमेन है जिनको ये टाइटल जो है वो दिया गया है। अगला आते हैं उस पर्सनैलिटी का नाम बताना है जिनको recently Julius Baer generation cup title जो है वो मिला है और उन्होंने Indian grand master Arjun Erigaisi को हरा दिया है। तो वो एक ही पर्सनैलिटी है जनरली जो अर्जुन एरिगेसी को हरा सकती है और वो पर्सनैलिटी है हमारे पास मैग्नस कार्लसन। तो आंसर क्या होगा इसका? दो होगा। तो वर्ल्ड नंबर वन प्लेयर हैं यार, मतलब मैग्नस कार्लसन नॉर्वे से बिलोंग करते हैं और उन्होंने जूलियस बेयर जनरेशन कप जीत लिया है इंडिया के ग्रैंड मास्टर अर्जुन एरिगेसी के खिलाफ जीत के, क्योंकि ये एक रैपिड ऑनलाइन चेस टूर्नामेंट था और ये टूर्नामेंट जो है वो मैग्नस कार्लसन जीत चुके हैं क्योंकि इनके पॉइंट टू पॉइंट फाइव थे और अर्जुन एरिगेसी के जीरो पॉइंट फाइव थे। और ये आठ दिन का जूलियस बेयर जनरेशन कप जो है वो आप कह सकते हो कि सेवंथ इवेंट था नौ इवेंट्स में से जो ऑर्गेनाइज किए करने हैं। और ये melt water champion chess tour का एक हिस्सा था क्योंकि उसमें नौ इवेंट्स होने हैं, ये सातवां इवेंट था। और ये आप कह सकते हो अठारह से लेकर पच्चीस सितंबर के बीच में खेला गया। अगला आते हैं टीम वर्ल्ड। याद रखना है टीम वर्ल्ड रिसेंटली जो है वो लेवर कप टाइटल जीत जाती है मेंस टेनिस टूर्नामेंट के अंदर फॉर द फर्स्ट टाइम. और ये कहाँ पे हुआ था? फॉर द फर्स्ट टाइम ये खेला गया था लंदन इंग्लैंड के अंदर। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो टीम वर्ल्ड इस टूर्नामेंट को जीत चुकी है, लेवर कप टाइटल जो है वो जीत चुकी है। पहली बार हुआ है ये इंडोर हार्ड कोर्ट का इवेंट जो है वो लंदन इंग्लैंड में किया गया, तेईस सितंबर से लेके पच्चीस सितंबर के बीच में खेला गया। और लेवर कप जो है वो पांचवा एडिशन था लेवर कप का, जो कि मेंस टेनिस टूर्नामेंट है। और इसमें आप बिल्कुल याद रखोगे एक बात कि लेवर कप 2022 जो है वो रॉजर फेडरर का लास्ट टूर्नामेंट था रिटायरमेंट से पहले का, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताना है जिसने पार्टनरशिप की है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के साथ, ताकि जेंडर इक्वालिटी जो है वो क्रिकेट के थ्रू हम प्रमोट कर सकें, मतलब जेंडर इक्वालिटी के बारे में लोगों को सचेत कर सकें। और ये है यूनिसेफ, मतलब यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो आईसीसी की तरफ से पार्टनरशिप की गई है यूनिसेफ के साथ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि वुमेन को एम्पावर किया जा सके, गर्ल्स को आगे बढ़ाया जा सके, ताकि इक्वालिटी को प्रमोट करें हम क्रिकेट के थ्रू। तो ये पार्टनरशिप की गई है ताकि जो आने वाले टी ट्वेंटी मैचेस हैं या अभी वर्ल्ड कप होके हटा है, वहाँ पे आपने देखा होगा कि अलग अलग कंट्रीज ने जो जब नेशनल एंथम जो है वो ऑर्गेनाइज करते थे तो उसमें आगे बच्चों को, खास करके जो छोटे बच्चे हैं, जो लड़कियां हैं, उनको खड़ा किया जाता था ताकि हम किसी ना किसी तरह से वुमेन एम्पावरमेंट या वुमेन इक्वालिटी को प्रमोट कर सकें।
और आईसीसी के बारे में खास तौर से याद रखना है, ग्रेग बार्कले जो है वो इसके हेड हैं। इसका हेडक्वार्टर जो है वो दुबई में है। इसकी स्थापना 1909 में की गई थी और इसके बारह फुल टाइम मेंबर हैं और 94 एसोसिएट मेंबर्स हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन से पॉइंट इसमें से सही नहीं है? अगर थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स को ध्यान से देखें अक्टूबर 2022 में जो हुई हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से इन स्टेटमेंट्स को सुनना है। थर्टी सिक्स, एक तो नंबर याद रखना है, ये नेशनल गेम्स जो है वो नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद गुजरात में हुई। पहली बार हो रहा है कि ये गुजरात में हुई, जिसका जो निशान था वो सावज था। सावन का मतलब होता है बच्चा, सावज का मतलब होता है एक बच्चा, जो कि ये प्रतीक है हमारे कल्चरल हेरिटेज का, और साथ ही साथ इंडिया जो ग्रो कर रहा है उसका भी एक चिन्ह जो है वो सावज के तौर पे जो है वो यहाँ पे दिखाया गया है। तो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और जो सर्विसेज टीम है जो कि सर्विसेज स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड के अंदर खेलती है, वो विनर है नेशनल गेम्स की, और ये फोर्थ कॉन्जिक्यूटिव टाइम है जो सर्विसेज टीम इसमें जीतती है, और दूसरा स्थान इसमें किसका है, महाराष्ट्र का। मतलब टीम वाइज देखें तो सर्विसेज टीम जो है वो पहले नंबर पे है और स्टेट वाइज देखें तो महाराष्ट्र पहले स्थान पे है। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तीसरा है, तमिलनाडु जो है वो Indian Olympic Association best state trophy जीतती है, क्योंकि वो सेकंड आई मेडल टैली के अंदर और मोस्ट मेडल जीते किसी स्टेट और यूटी ने। अभी हम दूसरी स्टेटमेंट में करके हटे हैं, तमिलनाडु नहीं है वो महाराष्ट्र है, क्योंकि वैसे तो ये मेडल टैली में दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र, लेकिन स्टेट और यूटी कैटेगरी में ये पहले स्थान पे है, क्योंकि पहले स्थान पे टीम है कोई सर्विसेज टीम। तो इसका मतलब तीसरी स्टेटमेंट गलत हो जाती है। पूजा पटेल जो कि गुजरात से हैं, वो फर्स्ट एथलीट हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता योग आसन के अंदर, और जो ट्रेडिशनल कैटेगरी के अंदर योग आसन को खिलाया गया, और ये मेडल पहली बार जो है वो पूजा पटेल जो कि गुजरात से बिलोंग करते हैं उन्होंने हासिल किया है। तो इसका मतलब ये भी बात जो है वो बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब ओनली जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो कौन सी है, तीन है। और एक नाम आप और याद रख सकते हो, दस साल के सूर्याजीत, सूर्याजीत खैरे जो कि गुजरात से ही बिलोंग करते हैं, वो भी ऐसे यंगेस्ट मेडलिस्ट बन चुके हैं जिन्होंने मालखंब, मालखंब के अंदर जो है वो ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। तो आप इनका नाम भी याद रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। इंडिया ने रिसेंटली आठवां एडिशन जो है वुमेन एशिया कप का जीत लिया है, और ये सातवीं बार हुआ है कि इंडिया ने इसको जीता है किस कंट्री को हरा के। तो इंडिया ने ये Asia cup, women Asia cup जो है वो श्रीलंका को हरा के जीता है। बहुत ही बड़ी बात है। आंसर क्या होगा इसका, तीन होगा। और टोटल जो है वो आठ बार एशिया कप हुआ है, जिसमें सात बार कौन जीता है, इंडिया जीता है, और एक बार इस टूर्नामेंट को कौन जीता है, बांग्लादेश जीता है। याद रखना है, बांग्लादेश एक बार इस टूर्नामेंट को जीत चुका है। और इसका फाइनल भी जो है वो इस बार जो है वो बांग्लादेश में ही हुआ था। आठवें एडिशन की अगर हम बात करें तो श्रीलंका को हरा के इंडिया जो है वो ये आठवां एडिशन जीत चुका है। और 2018 में हुआ था कि सिर्फ जो है वो एक एडिशन कौन जीत गया था, बांग्लादेश। और आपने एक बात और याद रखनी है, एक नाम शेफाली वर्मा।
शेफाली वर्मा। शेफाली वर्मा जो है वो इंडिया की मोस्ट नंबर ऑफ सिक्सेस लगाने वाली प्लेयर बन चुकी हैं। शेफाली वर्मा जो इंडिया से बिलोंग करती हैं, उन्होंने सबसे ज़्यादा जो है वो इस टूर्नामेंट के अंदर सिक्सेस लगाए। और एक नाम और याद रखोगे, हर्षिता, हर्षिता माधवी, जो कि श्रीलंका से बिलोंग करती हैं, वो हाईएस्ट स्कोरर हैं इस पूरे टूर्नामेंट की। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी कंट्री जो है वो 2023 का एशियन कप होस्ट करेगी, जो कि एक quadrennial international men's football championship है एशिया के कंट्रीज का, और तीसरी बार जो है वो इस कंट्री को ये दिया गया है कि वो इस एशियन कप को होस्ट करें, जो कि मेंस फुटबॉल चैंपियनशिप से रिलेटेड है। और ये कंट्री है कतर, क्योंकि इससे पहले 1988 में और 2011 में कतर जो है वो इस टूर्नामेंट को होस्ट कर चुका है। अब 2023 में भी एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन का ये टूर्नामेंट जो है वो होस्ट करेगा, जो कि मेंस फुटबॉल चैंपियनशिप के नाम से जाना जाता है। और कतर ऐसी पहली कंट्री है जो इस टूर्नामेंट को तीसरी बार होस्ट करेगी। और इंडिया और सऊदी अरेबिया जो है उसने 2027 के लिए भी बिड डाली हुई है कि हम जो है वो इस टूर्नामेंट को होस्ट करना चाहते हैं, क्योंकि चार साल में एक बार होता है। तो 2023 में हो गया, अब 27 में होगा, तो 27 में इंडिया और साथ में सऊदी अरेबिया ने ये कहा हुआ है कि हम इस टूर्नामेंट को होस्ट करना चाहते हैं। कतर ने भी कहा हुआ था, लेकिन कतर अब इस बिड से बाहर निकल चुका है क्योंकि उसको ऑलरेडी 2023 का मिल चुका है। और आप जान सकते हो इसमें एक बात कि एटीन्थ एडिशन एशिया कप का जो है वो स्टार्ट होगा अभी, क्योंकि एटीन्थ एडिशन होगा, ये 2023 में स्टार्ट हो जाएगा नवंबर में, अगले साल इसी टाइम पीरियड के दौरान ये टूर्नामेंट खेला जा रहा होगा। अगला आते हैं identify the official mascot. Official mascot बताना है अपने federation international the football association FIFA women world cup जो कि ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में होना है 2023 में, और फीफा मेंस वर्ल्ड कप तो आपको पता है कि इस बार कतर में हो रहा है और बहुत ही धूमधाम से चल रहा है। और इस बार हम बात कर रहे हैं वुमेन्स वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होना है। पहली बात याद रखनी है कि FIFA women world cup Australia और न्यूजीलैंड में होगा 2023 में, और इसका ऑफिशियल जो सिंबल होगा, जो ऑफिशियल मैस्कट होगा, वो क्या होगा, ताजुनी। तो आंसर क्या होगा इसका, ए होगा। और आपने इसमें एक और बात याद रखनी है कि जो ताजुनी नाम है ये तस्मान सी से लिया गया है, तस्मान सी, जो कि पेंगुइन्स का एक घर माना जाता है और ये यूनिटी का भी एक जो है वो प्रतीक है, इसलिए ताजुनी जो है वो मैस्कट रखा गया है। उस पर्सनैलिटी का नाम बताना है जो कि पहली इंडियन वुमेन बन चुकी हैं, जो कि 13 सेकंड के अंदर अंदर 100 मीटर हर्डल्स को पार कर लेती हैं, मतलब उसको जीत जाती हैं। ये बात करें हम sixty first athletic federation of India की नेशनल ओपन एथलेटिक चैंपियनशिप जो कि अक्टूबर 2022 में हुई। तो सबसे पहले आपने याद रखना है कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं 13 सेकेंड्स के अंदर अंदर 100 मीटर हर्डल्स को जीतना, और इन्होंने जो टोटल टाइम लिया वो 12.82 सेकेंड्स का लिया, और इनका नाम है ज्योति याराजी। आंसर क्या होगा इसका, दो होगा।
और ये नेशनल ओपन एथलेटिक चैंपियनशिप है जो कि कहाँ पे हो रही थी? बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर, बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर इसका ऑर्गेनाइज किया गया। और ये 100 मीटर हर्डल रेस जो है वो जीत ली है और इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया, क्योंकि इससे पहले ये रिकॉर्ड 13.04 सेकंड्स का था, लेकिन अब ये 12.82 सेकंड्स का बन चुका है। तो आपने याद रखना है इन्होंने नीदरलैंड्स के एक प्लेयर को हराया है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, कौन सी state fifth Khelo India youth games को होस्ट करेगी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 2022 की खेलो इंडिया यूथ गेम्स कौन सी स्टेट होस्ट करेगी? ये होंगी तो 2023 में, मतलब फरवरी 2023 में होस्ट की जाएंगी, लेकिन इसको करेगा मध्य प्रदेश होस्ट। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। इंदौर के कई शहरों में, लगभग आठ शहरों में जो है ये टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया जाएगा। और मध्य प्रदेश ऐसी पांचवी स्टेट है जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स को होस्ट करेगी, क्योंकि इससे पहले कई स्टेट जैसे कि महाराष्ट्र है, हरियाणा है, इसको होस्ट कर चुका है, लेकिन ये ऐसी पांचवी इंडियन स्टेट है जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स को होस्ट करेगी। इसमें Olympics, non Olympic even traditional Indian sports को भी जो है वो लिया गया है, जैसे कि योगासन हो गया, मालखंब हो गया, इसको भी इसमें शामिल किया गया है। उस पर्सनैलिटी का नाम बताना है जिसने 2022 की Formula One Aramco United States Grand Prix को जीत लिया है, जो कि टेक्सास यूएसए में हुई अक्टूबर 2022 में। तो सबसे पहले हमने शुरुआत में किया था कि सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स जो है वो किसने जीती है, वो सर्जियो पेरेज ने जीत ली है। जापान ग्रैंड प्रिक्स जो है वो मैक्स वर्स्टैपन ने जीत ली है। अब बात करें अरामको यूएस ग्रैंड प्रिक्स की, और ये भी किसने जीत ली है, मैक्स वर्स्टैपन ने। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो इस रेस को जीत के जो है वो जर्मनी के सेबेस्टियन वेटल के साथ इनका जो है वो रिकॉर्ड बराबर हो चुका है, और माइकल शुमाकर के साथ भी जो बराबर हो चुका है, क्योंकि तेरह विन्स मतलब तेरह जीत जो है वो हासिल कर लिया इन्होंने एक सीजन के अंदर। फार्मूला वन के एक सीजन के अंदर तेरह जीत हासिल की, और सेबेस्टियन वेटल का रिकॉर्ड जो है वो इन्होंने बराबर कर लिया है, और माइकल शुमाकर का भी रिकॉर्ड हासिल कर लिया है। और साथ ही साथ वर्स्टैपन ने यूनाइटेड किंगडम के जो लुइस हैमिल्टन हैं दूसरे स्थान पर रहे, वो उनको हरा दिया है, और चार्ल्स लेक्लर्क जो है वो तीसरे स्थान पे इसमें रहे हैं। तो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। डेनमार्क ओपन 2022 जो कि बैडमिंटन टूर्नामेंट है, उसमें चाइना के कौन सी प्लेयर जो है वो वुमेन सिंगल टाइटल को जीतती हैं, और शी युकी जो कि कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं जो कि मेन सिंगल टाइटल जीत चुके हैं। तो दोनों ही प्लेयर बेसिकली चाइना से हैं, मतलब यहाँ पे भी चाइना होगा, मतलब वुमेन सिंगल भी चाइना ने जीता, मेन सिंगल भी, इवन वुमेन डबल भी जो है वो चाइना ने जीता, और साथ ही साथ मेंस डबल भी चाइना ने जीता। मतलब इस पूरे डेनमार्क ओपन में जो प्लेयर जीते हैं वो चाइना से ही जीते हैं। और इसमें जो वुमेन कैटेगरी के अंदर जो जीती हैं उनका नाम क्या है, हे बिंगजियाओ। तो आंसर क्या होगा इसका, चार होगा, हे बिंगजियाओ और साथ में चाइना। तो सिर्फ नाम जो है वो आप एक बार पढ़ लें, क्योंकि चाइनीज नेम में थोड़े से डिफिकल्ट हो सकते हैं, लेकिन एक बार आपने थोड़ा सा रिलेट करके पढ़ना है। ही से याद रखेंगे कि उन्होंने वुमेन टूर्नामेंट याद रखना है, ही से आपको याद रहेगा कि उल्टा है, वुमेन टूर्नामेंट याद रखना है, शी से याद रखना है कि उन्होंने मेंस टूर्नामेंट जीता। इस तरह से आप इसको याद रखें। डेनमार्क ओपन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कई बार।
उस इंडियन ग्रैंड मास्टर का नाम बताना है जिसको कि मैग्नस कार्लसन जो कि नॉर्वे से बिलोंग करते हैं उन्होंने हरा दिया है और melt water championship chess tournament जो है वो उन्होंने जीत लिया है अक्टूबर 2022 का। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बेसिकली मैग्नस कार्लसन ने जो हराया है वो अर्जुन एरिगेसी को हराया है। तो आंसर क्या होगा इसका? सेकंड होगा। और 14 से 21 अक्टूबर के बीच में ये जो रैपिड टूर्नामेंट जो है वो खेला गया है और इसमें Indian grand master Arjun Erigaisi हार गए हैं और इसमें जीत चुके हैं मैग्नस कार्लसन। और मैग्नस कार्लसन का ये दूसरा लगातार जो है वो टाइटल है जो उन्होंने जीता है। इवन इंडिया के 16 साल के गुकेश डी जो कि चेन्नई से बिलोंग करते हैं, वो यंगेस्ट प्लेयर हैं जिन्होंने मैग्नस कार्लसन को हराया था, गुकेश डी। अगला क्वेश्चन है international shooting sport federation ISSF का जो world championship rifle pistol tournament है जो कि अक्टूबर में हुआ, तो इंडिया जो है वो दूसरे रैंक पे आता है पूरी मेडल टैली में, क्योंकि इंडिया ने टोटल कितने मेडल जीत लिए इसमें? चौंतीस मेडल जो है वो इंडिया ने इसमें जीत लिए थे, जिसमें से बारह गोल्ड थे, नौ सिल्वर थे और तेरह जो है वो ब्रॉन्ज मेडल थे। कौन सी टीम इसमें टॉप पे रहती है? चाइना जो है वो इसमें क्या रहता है? टॉप पे रहता है। तो ये भी आपने साथ में याद रखना है। तो आंसर हमारे पास क्या होगा? चौंतीस मेडल और चाइना, तो आंसर इसका चार होगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ISSF world championship rifle pistol 2022 जो कि कहाँ पे हुई है? कैरो इजिप्ट के अंदर हुई है। ये 12 से लेकर 28 अक्टूबर के बीच में खेली गई और इसमें इंडिया दूसरे स्थान पे आता है। और रुद्रांश पाटिल, एक नाम याद रखेंगे, रुद्रांश पाटिल जो कि 18 साल के हैं, वो गोल्ड मेडल जीत लेते हैं मेंस 10 मीटर राइफल के अंदर और ऐसे दूसरे इंडियन शूटर बन जाते हैं जो 10 मीटर एयर राइफल के अंदर गोल्ड मेडल जीतते हैं, क्योंकि पहले प्लेयर जो है वो अभिनव बिंद्रा हैं इसमें। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Board for control of cricket in India BCCI ने पे इक्विटी पॉलिसी को स्टार्ट किया वुमेन क्रिकेटर्स के लिए और अनाउंस कर दिया उसको अक्टूबर 2022 में कि जितने मेंस प्लेयर की फीस है एक मैच खेलने के लिए, चाहे वो ओडीआई है, चाहे वो टेस्ट मैच है, चाहे वो टी ट्वेंटी है, और वो बराबर होगी वुमेन क्रिकेटर्स की भी साथ में। तो एक टेस्ट मैच के लिए वुमेन क्रिकेटर को अब कितना पे किया जाएगा? तो आपने पहले याद रखना है कि वुमेन क्रिकेटर को पहले पे किया जाता था एक टेस्ट मैच का ढाई लाख रुपए, एक ओडीआई का जो है वो एक लाख रुपए और एक टी ट्वेंटी का भी एक लाख रुपए। और मेन को बहुत ही ज़्यादा पे किया जाता था, ओडीआई के लिए इनको छः लाख रुपए दिए जाते थे, टेस्ट मैच के लिए पंद्रह लाख रुपए दिए जाते थे और टी ट्वेंटी के लिए भी इनको कितने पैसे दिए जाते थे? तीन लाख रुपए। तो अब देख सकते हो, अब इतने ही पैसे जो है वो बेसिकली किसको मिलेंगे? वुमेन क्रिकेटर को। तो इसका मतलब टेस्ट मैच के लिए पंद्रह लाख, ओडीआई के लिए छह लाख और टी ट्वेंटी के लिए तीन लाख। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? एक होगा। तो ये है पे इक्विटी पॉलिसी। तो ये थे हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी के अभी यार सब्सक्राइब कर ले। और आप हमारे हर प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे कि फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है या टेलीग्राम है। टेलीग्राम का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप ज्वाइन करें और इस वीडियो को अभी के अभी लाइक करें और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करें। Thank you guys, take care and bye bye.